हेलो एवरीवन, मैं रितिका सिंह, आपकी बायोलॉजी फैकल्टी, आप सभी का आपकी अपनी Unique Science Academy jaipur में हार्दिक स्वागत करती हूँ। यहाँ पर हमने Zoology का सिलेबस जो है वो स्टार्ट कर दिया था। BSc सेकेंड ईयर की हम बात कर रहे हैं। हमारी क्लासेस जो हैं वो यहाँ पर BSc सेकेंड ईयर की स्टार्ट हो चुकी हैं। एंड BSc सेकेंड ईयर में हमने Zoology में पेपर थर्ड जो है आपका इम्यूनोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी एंड हमारा बायोटेक्नोलॉजी, इसमें हमने माइक्रोबायोलॉजी वाला पार्ट जो है वो स्टार्ट कर दिया था। एंड उस माइक्रोबायोलॉजी वाले पार्ट में हम बैक्टीरिया के बारे में डिस्कस कर रहे थे और लास्ट क्लासेस में हमने बैक्टीरिया के अंदर रिप्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट कर दिया था, अर्थात जीवाणु कोशिका के अंदर किस प्रकार जनन जो है वो, अ, उपस्थित होता है या जनन जो है वो किस प्रकार से संपादित होता है, ये बात हमने स्टार्ट कर दी थी। जनन की जो, अ, मेथड देखे जाते हैं जीवाणु कोशिका में, मैंने आपको बताया था कि किसी भी बैक्टीरियल सेल के अंदर जनन की जो विधियाँ देखी जाएंगी वो हमारी कायिक जनन आ जाएगा, अलैंगिक जनन आ जाएगा और लैंगिक जनन की जगह यहाँ पर अगर मैं बैक्टीरियल सेल की बात कर रही हूँ तो यहाँ पर लैंगिक जनन की जगह लैंगिक पुनर्योजन जो है वो पाया जाता है, अर्थात जिसे हम सेक्सुअल रिकॉम्बिनेशन के नाम से जानते हैं। तो ये विधियाँ जो हैं हमने देखी थी बैक्टीरियल सेल के अंदर पाई जाती है, जिसमें कायिक जनन के बारे में हमने डिस्कस कर लिया था। कायिक जनन कितने प्रकार से होता है, कायिक जनन अगर किसी भी बैक्टीरियल सेल के अंदर हो रहा है तो वो, अ, द्विविखंडन या जिसे हम बाइनरी फिजन कहते हैं। उसके अलावा सेकंड हमने देखा था मुकुलन के द्वारा या जिसे हम बडिंग कहते हैं। तीसरा प्रकार जो हमने कायिक जनन का पढ़ा था बैक्टीरिया के अंदर वो था आपका सिस्ट फॉर्मेशन या जिसे हम पुटी निर्माण कहते हैं। और चौथा जो हमने पढ़ा था वो था सेगमेंटेशन जिसे हम बहुविखंडन के नाम से जानते हैं। तो I think ये चारों कॉन्सेप्ट जो है वो आपके अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं जनन की विधियों की बात कर रही हूँ, अगर मैं एक सामान्य जनन की विधियों की बात कर रही हूँ, तो आगे जब हम जाकर कोई भी ऑर्गेनिज्म पढ़ने वाले हैं, चाहे तो मैं बात कर सकती हूँ किसी, अ, Zoology के ऑर्गेनिज्म की, चाहे मैं किसकी बात कर सकती हूँ, किसी बॉटनी के ऑर्गेनिज्म की या किसी प्लांट की मैं अगर बात कर रही हूँ, तो मोस्ट प्रोबेबली जो रिप्रोडक्शन प्रोसेसेस मिलती हैं किसी भी, अ, जीव में या किसी भी ऑर्गेनिज्म में, तो वो यही होती हैं हमारा कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। ठीक है, तो अगर हमें इनका कॉन्सेप्ट समझ आ जाता है, जैसे मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था कि कायिक जनन का मतलब क्या है कि किसी भी, आ, मैं बोल सकती हूँ जनन संरचना का निर्माण नहीं होगा, किसी भी रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कायिक जनन में अर्थात वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में नहीं होता है। वहाँ पर सिंपल जो गैमेट, अ, सु-, अ, जो सॉरी सोमेटिक सेल्स होती हैं या साधारण जो कायिक कोशिकाएं होती हैं वो ही विभाजन जो है प्रदर्शित करती हैं, अर्थात वो ही क्या करती हैं, डिवीजन जो है वो शो करती हैं और डिवीजन शो करके वहाँ पर न्यू वन सेल का क्या कर देती हैं, फॉर्मेशन कर देती है। तो ये तो हमने पढ़ा था कायिक जनन। अलैंगिक जनन में कुछ बीच में, ठीक है, जब एक संतति की क्या होगा, निर्माण होगा। फॉर एग्जाम्पल ये जनक कोशिका है, और ये जनक कोशिका से डायरेक्ट अगर क्या बन रही है, संतति बन रही है, यानी डायरेक्ट प्रोजेनी का फॉर्मेशन हो रहा है पेरेंट सेल से, कुछ नहीं हुआ, केवल जनक कोशिका जो थी वो डिवाइड होकर क्या बना रही है, प्रोजेनी बना रही है। तो बच्चों ये वाला जनन जो कहलाता है ये आपका क्या कहलाता है, कायिक जनन कहलाता है, ठीक है। कायिक जनन सिंपल जो पेरेंट सेल होगी, सिंपल जो पेरेंट सेल होगी वो डिवाइड होकर क्या कर देती है, न्यू वन मैं बोल सकती हूँ प्रोजेनी सेल का फॉर्मेशन कर देती है। अगर मैं बात कर रही हूँ अलैंगिक जनन की, अगर मैं बात कर रही हूँ अलैंगिक जनन की, तो अलैंगिक जनन में संतति तो बनेगी, ठीक है, जनक कोशिका से, जनक कोशिका से संतति का निर्माण तो होता है, संतति का निर्माण तो होता है, लेकिन ये संतति बनते समय यहाँ पर पहले कुछ जनन संरचनाओं का निर्माण होता है और वो जनन संरचनाएं सामान्यतः क्या होती है, तो हम बोल सकते हैं बीजाणु, ठीक है। ये जनन संरचनाएं जो सामान्यतः बनती है इसे हम बीजाणु या फिर क्या कहते हैं, स्पोर कहते हैं, ठीक है, स्पोर्स कहते हैं। और ये बीजाणु जो है वो आगे अंकुरित होकर, ठीक है, ये बीजाणु जो है वो आगे अंकुरित होकर क्या करते हैं, नए आ, मैं बोल सकती हूँ सेल का फॉर्मेशन करते हैं, या जिसे हम प्रोजेनी बोल सकते हैं, या जिसे हम न्यू बैक्टीरियल सेल भी बोल सकते हैं। तो ये तो बात कर ली किसकी हमने, कायिक जनन की, ठीक है, कायिक जनन की हमने बात कर ली। देन हमने बात कर ली अलैंगिक जनन की। और लैंगिक जनन में, लैंगिक जनन की अगर मैं बात कर रही हूँ तो आपको पता है लैंगिक जनन में बच्चों क्या होगा, दो सेल होगी, ठीक है, ये फर्स्ट सेल हो जाएगी, प्रथम सेल, प्रथम कोशिका, ठीक है, प्रथम कोशिका या प्रथम जनक बोल सकते हैं अपन, जनक कोशिका, और ये आपकी हो जाएगी द्वितीयक, ठीक है, द्वितीय, सेकंड, सेकंड पेरेंट सेल, द्वितीय जनक कोशिका या द्वितीय कोश, कोशिका, ठीक है। इन दोनों के बीच में बच्चों इनका जो साइटोप्लाज्म है वो आपस में क्या होगा, फ्यूज होगा, और फ्यूज होने के बाद में वहां पर क्या होगा, संतति का निर्माण होगा। अभी आपको जो प्रीवियस मैंने आपको बताए हैं, आपको यहाँ पर जो दो प्रकार दिखाई दे रहे हैं वहां पर आपको दो जनक नहीं दिखाई दे रहे, यहाँ पर भी एक जनक उपस्थित है यानी एक पेरेंट सेल प्रेजेंट है, और यहाँ पर भी एक सिंगल पेरेंट सेल जो है वो प्रेजेंट है। जबकि अगर मैं बात करूँ किसकी, अगर मैं लैंगिक जनन की बात करूँ तो लैंगिक जनन में, लैंगिक जनन में दो पेरेंट सेल उपस्थित होती हैं, दो जनक कोशिकाएं जो हैं वो उपस्थित होती हैं, और ये दोनों जनक कोशिकाएं जो हैं, ये दोनों जनक कोशिकाएं जो हैं ये आपस में चाहे तो इनका न्यूक्लियस फ्यूज हो सकता है, ठीक है, वो डिपेंड करेगा कौन से प्रकार का वहाँ पर लैंगिक जनन हो रहा है, अर्थात केवल मैं बोलूँ प्लाज्मोगैमी हो रही है या कैरियोगैमी हो रही है, केंद्रक संलयन हो रहा है या कोशिका द्रव्य संलयन हो रहा है, वो डिपेंड करेगा कि किस प्रकार का वहाँ पर लैंगिक जनन जो है वो पाया जा रहा है। लेकिन लैंगिक जनन में याद रखने वाली बात जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि लैंगिक जनन में हमेशा जनक कोशिकाएं जो होती हैं, जनक कोशिका जो होती हैं वो कितनी होती हैं, दो होती हैं, ठीक है, दो होंगी, दो सेल्स का मटेरियल आपस में मिलेगा, दो सेल्स का जेनेटिक मटेरियल आपस में मिलेगा, तब जाकर वहां पर क्या होगा, प्रोजेनी का फॉर्मेशन। इसीलिए कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा अगर संतति में, सबसे ज़्यादा अगर संतति में वेरिएशन आती है, वेरिएशन आती है यानी विभिन्नता जो है वो अगर उत्पन्न होती है संतति में, तो वो किसमें, किस जनन की विधि में होती है, अल, अ, मैं बोल सकती हूँ लैंगिक जनन में, या जिसे हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। ठीक है, ये बच्चों वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, ये आपका असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है और ये आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। आपको पता है यहाँ पर ये प्रोजेनी थी, ठीक है, प्रोजेनी सॉरी ये पेरेंट सेल थी, पेरेंट से प्रोजेनी बनी, तो एक पेरेंट से डायरेक्ट प्रोजेनी का फॉर्मेशन हो गया, तो वेरिएशन कॉज होने के वहां पर चांसेस बहुत कम रहते हैं। अगर यहाँ पर वेरिएशन कॉज होगी, अगर इन दोनों में संतति अपने जनक की तुलना में थोड़ी अगर मुझे अलग दिखाई देगी, तो उसका रीज़न मैं बोलूँगी कि उसका रीज़न कौन है, एनवायरनमेंट है, या जिसे हम वातावरणीय घटक कह देंगे कि हो सकता है वहाँ पर वातावरणीय घटकों में कुछ ऐसा आ, मैं बोल सकती हूँ कंडीशन रही होगी, कुछ ऐसी अवस्था रही होगी जिसके कारण संतति जो है वो थोड़ी अपनी जनक कोशिका से कैसी दिखाई दे रही है, अलग दिखाई दे रही है। जबकि डीएनए की मैं बात करूंगी तो डीएनए तो जो जनक कोशिका के अंदर डीएनए होगा वो ही संतति कोशिका के अंदर डीएनए होगा, तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन होने के चांसेस यहाँ पर क्या होते हैं, कम होते हैं। लेकिन जब अगर मैं बात करूंगी किसकी, लैंगिक जनन की, तो क्योंकि यहाँ पर दो जनक कोशिकाएं होती हैं तो दोनों का जेनेटिक मटेरियल आपस में मिलकर किस में आता है, संतति में आता है। तो ये जो संतति होती है इसके अंदर जो डीएनए होता है वो हमारी पहली जनक कोशिका और दूसरी जनक कोशिका दोनों के अंदर, दोनों का कुछ कुछ पार्ट जो है आपस में जुड़कर संतति के अंदर क्या होता है, दिखाई देता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर संतति जो बनती है वो कुछ अपनी पहली जनक कोशिका के दिख-, समान दिखाई देती है और कुछ अपनी दूसरी जनक कोशिका के समान जो है वो दिखाई देती है। तो ये तो एक सिंपल हमने टाइप पढ़ा, एक जनन की विद्या पढ़ी जो किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर देखी जा सकती है। यहाँ पर हमारा जो टॉपिक चल रहा था, अगर मैं जीवाणु की ही बात करूँ तो सेकंड टॉपिक हमें जो पढ़ना था वो था अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन, और मैंने अभी अभी आपको बताया था अलैंगिक जनन में कुछ विशिष्ट जनन संरचनाओं का निर्माण होता है, कुछ विशिष्ट जनन संरचनाओं का निर्माण होता है जिन्हें हम स्पोर्स कहते हैं, जिन्हें हम स्पोर्स कहते हैं। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। जीवाणु कोशिका की बात कर रहे हैं अपन। जीवाणु की अगर मैं बात कर रही हूँ तो जीवाणु के अंदर तीनों मेथड जो है रिप्रोडक्शन के पाए जाते हैं। कायिक जनन हमने डिस्कस कर लिया था, हमारा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है हम पूरा कंप्लीट कर चुके थे। अब हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है अलैंगिक जनन। तो अलैंगिक जनन में इसमें इस विधि में इस विधि में कुछ विशिष्ट जनन संरचनाओं का, कुछ विशिष्ट विशिष्ट जनन संरचनाओं का, जनन संरचनाओं का निर्माण होता है, विशिष्ट जनन संरचनाओं निर्माण होता है, निर्माण होता है, निर्माण होता है, जिन्हें, जिन्हें बीजाणु या स्पोर कहते हैं, जिन्हें बीजाणु, जिन्हें बीजाणु या स्पोर्स कहते हैं, कहते हैं। ठीक है। In this type of reproduction process, in this type of reproduction process, in this type of reproduction process, some specific, some specific reproductive structures are produced, some specific type of, uh, some specific type of reproductive structures are produced, some specific type of reproductive structures are produced, which is known as, which is known as spores, which is known as spores। ठीक है, अब अपन अलैंगिक जनन के प्रकारों की बात करेंगे। प्रकार, ठीक है, तो प्रकार में पहला आता है कॉनिडिया के द्वारा, कॉनिडिया के द्वारा, कॉनिडिया के द्वारा, ठीक है, इसे इंग्लिश में कहेंगे बाई कॉनिडिया, बाई कॉनिडिया। ठीक है, पहले डायग्राम समझेंगे देन अपने क्लियर हो जाएगा। अगर मैं कुछ बैक्टीरियल सेल की बात करूं, ठीक है, फॉर एग्जांपल स्पाइरल शेप की अपन बात कर सकते हैं, ठीक है, स्पाइरल शेप की बात कर सकते हैं, फिलामेंटस टाइप की हम बात कर सकते हैं। तो कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं बच्चों, इन पर एक्सोजीनसली राउंड शेप स्ट्रक्चर का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। ठीक है, एक्सोजीनसली, एक्सोजीनसली मतलब बाहरी रूप से कुछ विशिष्ट गोलाकार संरचनाओं का क्या होता है, निर्माण होता है। ठीक है, गोलाकार संरचनाओं का निर्माण होता है। और ये गोलाकार संरचनाएं क्या होगी, मैंने अभी बताया था आप लोगों को, क्या होगी, स्पोर होगी। ठीक है, कैसे बन रही हैं ये स्ट्रक्चर, तो ये स्ट्रक्चर्स बनती है एक्सोजीनसली, यानी बाह्य रूप से इनका क्या होता है, निर्माण होता है। और ये जिन शाखाओं पे बनती है, इन स्ट्रक्चर्स को पहले तो हम बोलते क्या हैं वो ध्यान रख लेना, इन स्ट्रक्चर्स को हम कॉनिडिया कहते हैं। ये जो गोलाकार संरचनाएं बन रही हैं, ये है तो वास्तविकता में बीजाणु, ठीक है, वास्तविक रूप से ये क्या है, बीजाणु है, लेकिन इन बीजाणु को भी हमने अलग नाम दे दिया जिन्हें हम कॉनिडिया कहते हैं, ठीक है। इन बीजाणुओं को भी हमने विशिष्ट नाम जो है वो दे दिया और ये विशिष्ट नाम क्या कहलाता है आपका, आप सभी को दिखाई दे रहा होगा, कॉनिडिया लिखा हुआ है, ठीक है, कॉनिडिया जो है वो कहते हैं। यहाँ पर एक बात और आती है कि जिन शाखाओं पर बैक्टीरिया की जिन शाखाओं पर ये कॉनिडिया का निर्माण होता है या जिसे हम कॉनिडिया स्पोर्स कहते हैं, ये कॉनिडियोफोर कहलाते हैं या कॉनिडियोधर कहलाते हैं, कॉनिडियोधर कहलाते हैं, क्योंकि धारण कर लिया, धारण कर रखा है कॉनिडिया को, ठीक है। कॉनिडिया को ये क्या करके रख रहे हैं, धारण करके रख रहे हैं अपने ऊपर, अपने ऊपर स्ट्रक्चर्स का ये राउंड शेप स्ट्रक्चर जिन्हें हम बीजाणु कह रहे हैं, ये बीजाणु को ये क्या करके रख रहे हैं, आ, मैं बोलूँगी अपने ऊपर अटैच करके रखते हैं। तो ये स्ट्रक्चर तो आपकी कॉनिडियोधर या जिसे हम कॉनिडियोफोर कहते हैं, कॉनिडियोफोर कहते हैं, कहलाती है, कॉनिडियोफोर कहलाती है। और अगर मैं बात करूं कि ये जो बीजाणु बनते हैं, ये जो राउंड शेप स्ट्रक्चर्स बनती हैं, ये क्या कहलाती हैं, कॉनिडिया कहलाती हैं। वास्तविकता से या मैं बोलूं वास्तविक रूप से ये होते क्या हैं, तो वास्तविक रूप से ये बीजाणु ही होते हैं, ठीक है, स्पोर्स ही होते हैं। जब ये परिपक्व हो जाते हैं, जब ये बीजाणु जो हैं वो क्या हो जाएंगे बच्चों, परिपक्व हो जाएंगे, ठीक है, परिपक्व हो जाएंगे, तो ये यहाँ से क्या होने लग जाएंगे बच्चों, सेपरेट होने लग जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से ये क्या हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे। आपको मैं डायग्राम अलग से बना देती हूँ कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल ये स्पोर्स जो हैं वो क्या हो गए बच्चों, सेपरेट हो गए। अब ये स्पोर्स जहाँ जहाँ पर जाएंगे, ये बीजाणु जहाँ जहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर अगर इन्हें क्या मिल जाती है, फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है, तो ये वहाँ पर अंकुरित होकर क्या करते हैं, नई जीवाणु कोशिका का निर्माण करते हैं। और ये विधि क्या कहलाती है आपकी, कॉनिडिया के द्वारा। मैं बोलूँगी बेसिकली यहाँ बीजाणु बन रहा है। मैंने आपको ऊपर ही लिखा दिया कि अलैंगिक जनन का मतलब क्या है कि in this type of method a specific reproductive structures are produced which is known as the spores, ठीक है, and the basis of their function, अगर मैं बात करूं उनके कार्य के आधार पर, इनको हम अलग अलग संरचना के आधार पर, इनकी उत्पत्ति के आधार पर, इनके कार्य के आधार पर हम इनको क्या कर देंगे, अलग अलग नाम जो है वो दे देंगे। और अलग अलग नाम देने के कारण ही बेसिकली यहाँ पर ये वाले जो स्पोर्स होते हैं इनको हम क्या कहते हैं, कॉनिडिया कहते हैं। और ये रिप्रोडक्शन जो होगा वो किसके द्वारा होगा, कॉनिडिया के द्वारा होगा या कॉनिडिया बीजाणु के द्वारा होगा। तो कुछ विशिष्ट संरचनाओं का निर्माण हो जाता है जिन्हें हम कॉनिडियोधर कहते हैं। कुछ विशिष्ट शाखाओं का निर्माण हो जाता है जिसे हम कॉनिडियोफोर कहते हैं। इस कॉनिडियोफोर पर बाहर बाहरी रूप से यानी एक्सोजीनसली गोल अणुओं का निर्माण होता है या गोलाकार आकृतियों का निर्माण होता है, गोलाकार बीजाणुओं का निर्माण होता है, जिन्हें हम कॉनिडिया कहते हैं, जिन्हें हम कॉनिडिया कहते हैं। परिपक्वन पर परिपक्वन पर ये कैसे लगते हैं बच्चों? श्रृंखला में लगते हैं, अर्थात चैन में बनते हैं। ये बीजाणु जो बनेंगे वो कैसे बनेंगे? चेन में बनेंगे। जब परिपक्व हो जाते हैं, जब मैच्योर हो जाते हैं, तो ये चैन से क्या हो जाते हैं, जैसे माला है, माला को हम तोड़ देते हैं तो माला के सारे मोती क्या हो जाएंगे बच्चों? अलग अलग हो जाएंगे। तो वो एक तरीके से सारे कॉनिडिया क्या हो चुके हैं? सेपरेट हो चुके हैं। हवा से, पानी से, किसी भी वातावरणीय घटक के द्वारा वो एक जगह से दूसरी जगह पर क्या कर जाएंगे? मूव कर जाएंगे, यानी स्थानांतरित हो जाएंगे। और जब उस स्थान पर अगर इन कॉनिडिया को क्या मिलती है, फेवरेबल कंडीशन मिलती है, यानी अनुकूल परिस्थिति मिलती है, तो ये वहां पर अंकुरण शो करते हैं या जर्मिनेशन शो करते हैं। और जर्मिनेशन शो करके ये दोबारा क्या करेंगे, नई जीवाणु कोशिका का वहां पर निर्माण कर देंगे। ठीक है, तो लिखिएगा, लिखिएगा, कुछ जीवाणुओं में, कुछ जीवाणु में, कुछ जीवाणु में विशिष्ट शाखाओं का निर्माण होता है, विशिष्ट शाखाओं का निर्माण होता है, विशिष्ट शाखाओं का निर्माण होता है, शाखाओं यानी ब्रांचेस का निर्माण होता है, निर्माण होता है, जिन्हें जिन्हें कॉनिडियोधर कहते हैं, जिन्हें कॉनिडियोधर कहते हैं या कॉनिडियोफोर, ठीक है, कॉनिडियोधर, कॉनिडियोधर कहते हैं, कॉनिडियोफोर कहते हैं, ठीक है। इन शाखाओं पर, इन शाखाओं पर बाहरी रूप से, इन शाखाओं पर बाहरी रूप से, बाहरी रूप से यानी एक्सोजीनसली, ठीक है, एक्सोजे बाहरी रूप से यानी एक्सोजीनसली बीजाणुओं का निर्माण होता है, बीजाणुओं का, बीजाणुओं का निर्माण होता है, निर्माण होता है, जिसे, जिसे कॉनिडिया, जिसे कॉनिडिया कहते हैं, जिसे, जिसे कॉनिडिया, जिसे कॉनिडिया कहते हैं, कॉनिडिया कहते हैं। ठीक है, पहले एक बार इतना नोट कर लो, फिर आगे लिखाती हूँ। पहले इतना नोट कर लो, फिर लिखाती हूँ। ठीक है, इंग्लिश वाले लिखेंगे। कॉनिडिया के द्वारा by conidia in some bacteria, in some bacteria specific branches are produced. In some bacteria, in some bacteria specific branches are produced, specific branches are produced, specific branches are produced, which is known as conidiophore, which is known as conidiophore. These branches are known as the conidiophore. ठीक है, तो which is known as the conidiophore, conidiophore. ठीक है, on conidiophore, on conidiophore, on conidiophore, on conidiophore, on conidiophore, some spores are produced exogenously, some spores are produced, some spores are produced exogenously, some spores are produced exogenously, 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 which is known as, which is known as, which is known as conidia, which is known as conidia, which is known as conidia, which is known as conidia. ठीक है, कॉनिडिया यानी कुछ विशिष्ट जीवाणुओं में बैक्टीरिया के अंदर शाखाओं का निर्माण होता है। पहली बात तो ब्रांचेस बनती हैं, ये ब्रांचेस दिखाई दे रही हैं। इन ब्रांचेस के टॉप पर बाहरी रूप से यानी एक्सोजीनसली गोलाकृति बीजाणु का निर्माण होता है। इन गोलाकृति बीजाणु को कॉनिडिया कहते हैं। ठीक है, आगे नेक्स्ट पॉइंट लिखना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार फटाफट, स्क्रीनशॉट जो है वो ले लीजिए। ठीक है, आगे कॉनिडिया बन चुके हैं यहाँ पर। ठीक है, परिपक्वन पर, परिपक्वन पर, परिपक्वन पर, परिपक्वन यानी मैचुरेशन पर ये, ये बीजाणु, परिपक्वन पर ये बीजाणु, और उन्हें क्या बोल रहे हैं हम, कॉनिडिया। ये बीजाणु कॉनिडिया मुख्य शाखा से, मुख्य शाखा से, मुख्य शाखा से अलग हो जाते हैं, अलग, अलग हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं तथा तथा अनुकूल परिस्थितियों की प्राप्ति पर, तथा अनुकूल परिस्थितियों की प्राप्ति पर, अनुकूल परिस्थितियों की परिस्थितियों की प्राप्ति पर अंकुरित होकर, अर्थात जर्मिनेट होकर, अंकुरित होकर नई जीवाणु कोशिका का, नई जीवाणु कोशिका का, कोशिकाओं का कोशिकाओं का निर्माण करते हैं। ठीक है, इंग्लिश वाले लिखेंगे at the maturation, at the maturation, at the maturation these spores, at the maturation these spores, these spores dash करके लिख लेंगे कॉनिडिया, these spores dash करके लिख लेंगे conidia, conidia get detach off from, get detach off from, get detach off from, detach off from main branch, main branch, main branch, main branch, ठीक है, main branch and, and at the achievement of, and the achievement of favourable condition, favourable condition, favourable condition, favourable condition, they give, uh, they show germination. At the achievement of favorable condition, condition they show germination, they show germination and give rise to, and give rise to new bacterial cell, and give rise to new bacterial cell, new bacterial cell. ठीक है, तो ये हो गया आपका फर्स्ट टाइप जो है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। ठीक है, फर्स्ट टाइप जो है वो कंप्लीट हो गया। सेकंड है बच्चों, सेकंड भी सेम ही है, केवल बीजाणु का नाम जो है वो अलग रख दिया, नया नाम जो है एक और रख दिया जिसे हम ऑइडिया कहते हैं। पहला था कॉनिडिया और अब है ऑइडिया। ठीक है, ऑइडिया द्वारा यानी बाई ऑइडिया, ठीक है, ऑइडिया, ठीक है, बाई ऑइडिया। पहले था कॉनिडिया के द्वारा और अब है ऑइडिया के द्वारा, ठीक है, ऑइडिया के द्वारा। यहाँ पर क्या होगा, डायग्राम से समझेंगे, ठीक है, डायग्राम से समझेंगे। सेम कुछ मैं बोल सकती हूँ, ब्रांच जो है वो बैक्टीरिया होंगे, ठीक है, ब्रांच जो है वो बैक्टीरिया होंगे। यहाँ पर क्या होता है समझिएगा पहले, जैसे फॉर एग्जांपल फिलामेंटस स्ट्रक्चर का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, ठीक है, क्या होगा, फिलामेंटस स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ये फिलामेंटस स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है आपको, अलग से मैं कलर से बना देती हूँ एक बार ताकि क्लियर रहेगा, ठीक है। फिलामेंटस स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है, लेकिन ये बच्चों कैसे बनती है, तो ये बनती है समथिंग लाइक that. यहाँ पर फिलामेंट जो बनते हैं ये कुछ इस तरीके से बनते हैं छोटे छोटे पीसेस में, ठीक है। ये फिलामेंट जो है ये छोटे छोटे भागों में क्या हो जाता है, बट जाता है, पहले से ही बटा रहता है। और ये सारे भाग जो हैं ये आपके क्या कहलाते हैं, ऑइडिया कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं, ऑइडिया कहलाते हैं। ये छोटे भाग जो हैं ये क्या कहलाते हैं, ऑइडिया कहलाते हैं। यहाँ पर भी सेम बनेगा, ठीक है, यहाँ पर भी सेम बना देंगे हम। ये बन गए आपके ऑइडिया, एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं होते, ठीक है, एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं होते। अगर मैं प्रिमिटिव टाइम की बात करूँ ना बच्चों, ये बनते कैसे हैं, तो अभी अभी मैंने बनाया बना बताया था कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं बना के बता देती हूँ, ये आपका बन गया और यहाँ पर इनमें क्या हो जाता है, सेप्टा का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया, ये सेप्टा का फॉर्मेशन हो गया और सेप्टा का फॉर्मेशन होने से थोड़े टाइम के बाद में ये कैसे दिखाई देने लग जाते हैं, तो ये दिखाई देने लग जाते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये कैसे दिखाई देने लग जाते हैं, अलग अलग सेप्टेट हो जाते हैं, अलग अलग पट जो है इनमें निर्माण हो जाता है, तो ये इस प्रकार से दिखाई देने लग जाते हैं। और ये आपके क्या कहलाते हैं, ऑइडिया कहलाते हैं। ये आपके क्या कहलाते हैं, ऑइडिया कहलाते हैं, ऑइडिया कहलाते हैं, ठीक है। बाकी का प्रोसीजर सेम रहेगा, बाकी का सेम वही रहेगा कि जब ये ऑइडिया मैच्योर हो जाएंगे, सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले ब्रांच बनी, ठीक है, सबसे पहले वहां पर तो गोलाकृति आकृतियां बनी थी, गोल गोल अणु जो है बने थे जिन्हें हमने कॉनिडिया कहा था, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले फिलामेंटस ब्रांच का फॉर्मेशन होता है, अर्थात तंतुनुमा क्या बनती है बच्चों, शाखा बनती है, और ये तंतुनुमा शाखा में पटों का निर्माण हो जाता है। पट किसे कहते हैं, ये जो बन रहे हैं सेप्टा, ठीक है, ये क्या है, सेप्टा है, ठीक है, ये क्या है, पट निर्माण, ठीक है, पट निर्माण या जिसे हम सेप्टा फॉर्मेशन कहेंगे, बहुत सारे सेप्टा बन जाएंगे तो वहां पर वो सेगमेंटेड लगने लग जाएगा, ठीक है, यानी बटा हुआ लगने लग जाएगा। थोड़े टाइम के बाद में ये सारे के सारे सेगमेंट जो हैं ये आपस में थोड़े थोड़े कैसे हो जाते हैं, दूर हो दिखाई दे रहा है आपको डायग्राम में, थोड़े थोड़े ये कैसे हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। और उसके बाद में ये जब परिपक्व होंगे, ये सारे जो आइडिया हैं ये क्या होंगे, परिपक्व होंगे, तो जैसे ही इन्हें फेवरेबल कंडीशन मिलेगी तो ये क्या करेंगे, अंकुरण जो है वो प्रदर्शित करेंगे, अर्थात जर्मिनेशन जो है वो क्या करेंगे, शो करेंगे, और जर्मिनेट होकर ये क्या करेंगे, न्यू वन सेल का फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। तो लिखेंगे कुछ जीवाणु में, कुछ जीवाणु में, जीवाणु में शाखाओं का निर्माण होता है, शाखाओं का, शाखाओं या ब्रांचेस का, ब्रांचेस का निर्माण होता है, ब्रांचेस का निर्माण होता है, निर्माण होता है। इन शाखाओं में, इन शाखाओं में ये जो ब्रांचेस बनी है इनमें क्या होगा बच्चों, पट का निर्माण, ठीक है। तो इन शाखाओं में पट निर्माण होने से, इन शाखाओं में पट निर्माण होने से, पट निर्माण या जिसे हम सेप्टा फॉर्मेशन, सेप्टा मतलब ये जो हुआ ना बच्चों यहाँ पर बट गया, ये अलग अलग भागों में बट गया, ठीक है। तो सेप्टा फॉर्मेशन होने से, सेप्टा फॉर्मेशन होने से, सेप्टा फॉर्मेशन होने से, पट निर्माण होने से, पट निर्माण होने से, होने से ये छोटे छोटे, ये छोटे भागों में या छोटे छोटे भागों में बट जाता है, छोटे छोटे भागों में बट जाता है, बट जाता है। ये संरचनाएं, ये छोटी संरचनाएं, ये छोटी संरचनाएं क्या कहलाएंगी, तो ये छोटी संरचनाएं ऑइडिया कहलाती हैं, ऑइडिया, ऑइडिया बीजाणु कहलाती हैं।
ठीक है, आगे मैंने आपको बता दिया एट द मैचुरेशन, ठीक है, at the maturation, at the maturation ये स्ट्रक्चर्स जो हैं, एट द मैचुरेशन ये स्ट्रक्चर्स जो हैं ये क्या करेंगी, जर्मिनेशन शो करेंगी, ठीक है, जर्मिनेशन शो करेंगी। वही सेम परिपक्वन पर, ये क्या, ये सेम यहाँ पर कंटिन्यू हो जाएगा कि परिपक्वन पर ये जो कॉनिडिया की जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा, ऑइडिया आ जाएगा, ठीक है। तो परिपक्वन पर ये बीजाणु कौन से, ऑइडिया मुख्य शाखा से क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं तथा क्या करते हैं, अंकुरण करके यानी जर्मिनेशन जो है वो शो करके ये न्यू वन बैक्टीरिया सेल का क्या कर देते हैं, निर्माण कर देते हैं। तो ये हो गया आपका सेकंड, जिसे हम ऑइडिया निर्माण कहते हैं, ऑइडिया निर्माण या बाई ऑइडिया कहते हैं, ठीक है, बाई ऑइडिया कहते हैं। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, स्क्रीनशॉट जो है वो ले लीजिए, ठीक है। ये हो गया आपका ऑइडिया के द्वारा। नेक्स्ट है थर्ड वन, थर्ड है आपका, थर्ड है अंतः बीजाणु, बहुत इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट में पूछा जाता है, अंतः बीजाणु के द्वारा, अंतः बीजाणु के द्वारा, अंतः बीजाणु द्वारा, जिसे हम बाई एंडोस्पोर कहते हैं, ठीक है, बाई एंडोस्पोर कहते हैं। यहाँ पर क्या होगा सुनिएगा, जो साइटोप्लाज्म होता है किसी भी जीवाणु कोशिका का, जो साइटोप्लाज्म होता है वो जब हमने सिस्ट फॉर्मेशन देखा था तो सिस्ट फॉर्मेशन के टाइम पर तो क्या हुआ था, तो सिस्ट फॉर्मेशन के टाइम पर तो साइटोप्लाज्म जो है वो एक पर्टिकुलर जगह पर क्या हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है और वहाँ पर कुछ समय के बाद में वो एक गांठ रूपी संरचना का क्या कर लेता है, निर्माण कर लेता है, जिसे हम क्या कहते हैं, सिस्ट कहते हैं। और जब मैं बोलूँगी कि वहाँ पर कुछ समय के बाद में देखा जाता है कि जो बैक्टीरियल सेल वॉल होती है या बैक्टीरियल जो आउटर सरफेस होती है वो तो क्या हो जाती है, डिग्रेड हो जाती है या अपघटित हो जाती है, और ये सिस्ट जो होती है ये वहाँ से मुक्त होकर क्या हो जाती है, बाहर निकल जाती है, ठीक है। लेकिन मैं अगर एंडोस्पोर की बात करूं, अगर मैं एंडोस्पोर की बात करूं, ठीक है, तो एंडोस्पोर में हमें समझना है, फॉर एग्जांपल ये बैक्टीरियल सेल है, ठीक है, ये बैक्टीरियल सेल है।
ये बैक्टीरिया सेल का क्या है बच्चों, डीएनए है, ठीक है। ये बैक्टीरिया सेल का क्या है, डीएनए है, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पर होगा क्या कि ये जो बैक्टीरियल सेल का डीएनए होता है, ये जो बैक्टीरियल सेल का डीएनए होता है, ये सबसे पहले अपना अमाउंट क्या कर लेता है, डबल कर लेता है, ठीक है। ये अपना अमाउंट क्या कर देता है, डबल कर देता है। ये हो गया डबल, ठीक है, डुप्लीकेट कर दिया, डबल कर दिया। अब उसके बाद में यहाँ पर मैं सेकंड जो डायग्राम बनाऊँ तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो बैक्टीरियल सेल होती है, ठीक है, बैक्टीरियल सेल होती है, इसको ये जो आउट जो दूसरा डीएनए बना है, इस दूसरे डीएनए को कुछ इस तरीके से सेल जो है वो क्या करती है बच्चों, कवर करने की कोशिश करती है, ठीक है। सेल जो है वो कुछ इस तरीके से कवर करने की क्या क्या करती है, कोशिश करती है, ठीक है, कवर करने की कोशिश करती है। और एक टाइम ऐसा आता है, एक टाइम ऐसा आता है जब दोनों जो डीएनए होते हैं, दोनों जो डीएनए होते हैं, भाई यहाँ से कवर करने की कोशिश कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पर एक तो इस तरीके से कवरिंग बन जाएगी, एक तो इस तरीके से कवरिंग बन जाएगी, और ये जो दूसरा डीएनए होता है इसके ऊपर भी बच्चों क्या बन जाती है, कवरिंग बन जाती है। दूसरा जो डीएनए होता है इसके ऊपर भी क्या हो जाती है, कवरिंग बन जाती है। साथ में यहाँ पर मैं बोल सकती हूँ कि या ये वाला पार्ट जो होता है इसके ऊपर कैल्शियम वगैरह का भी क्या होने लग जाता है, डिपोजिशन होने लग जाता है। कैल्शियम वगैरह का भी क्या होने लगता है, डिपोजिशन होने लगता है, ठीक है, कैल्शियम वगैरह का भी डिपोजिशन होने लगता है। और ये संरचना ही आपकी क्या कहलाती है, तो ये संरचना ही, ये संरचना ही आपकी एंडोस्पोर कहलाती है। ये संरचना क्या कहलाती है, एंडोस्पोर कहलाती है, जिसे हम अंतः बीजाणु कहते हैं, अंतः बीजाणु कहते हैं, ठीक है, अंतः बीजाणु कहते हैं। केवल इतना ध्यान रखना है, कॉनिडिया का या ऑइडिया का जो निर्माण हुआ था, कॉनिडिया या ऑइडिया का जो निर्माण हुआ था वो बाहरी रूप से हुआ था, यानी एक्सटर्नल इनका क्या हुआ था, फॉर्मेशन हुआ था। लेकिन मैं अंतः बीजाणु की बात कर रही हूँ तो नाम से ही आपको दिख रहा है ये कैसे हैं, एंडोस्पोर हैं, अर्थात अंतः बीजाणु हैं, अर्थात इनका जो निर्माण होता है ये कोशिका के अंदर ही होता है। और होगा क्या कि अब यहाँ पर कैल्शियम वगैरह का डिपोजिशन हो गया, ठीक है, और एक बाहर मैं बोलूँगी इसके स्पोर वॉल का क्या हो जाता है, निर्माण हो जाता है। यहाँ पर जब कैल्शियम वगैरह का डिपोजिशन हो जाता है तो पूर्णतः यहाँ पर क्या हो जाती है, स्पोर वॉल या जिसे हम बीजाणु चोल कहते हैं, उसका क्या हो जाता है, निर्माण हो जाता है। जब परिपक्वन होगा तो परिपक्वन होने पर ये यहाँ से क्या हो जाएगी बच्चों, मुक्त हो जाएगी, मुक्त हो जाएगी। और जहां पर भी ये जाएगी और वहां पर अगर इसे क्या मिलती है, फेवरेबल कंडीशन मिलती है, तो ये क्या करेगी, वहां पर जर्मिनेशन जो है वो शो करेगी। सब में सेम रहेगा, जर्मिनेशन जो है वो क्या करेगी, शो करेगी। और जर्मिनेशन शो करके वहां पर ये क्या करेगी, न्यू वन सेल का फॉर्मेशन करेगी, ठीक है, न्यू वन सेल का फॉर्मेशन करेगी। तो लिखिएगा ठीक है, लिखिएगा, प्रतिकूल परिस्थितियों में, प्रतिकूल परिस्थितियों में, परिस्थितियों में जीवाणु कोशिकाओं में, प्रतिकूल परिस्थितियों में, में जीवाणु कोशिकाओं में, जीवाणु कोशिकाओं में, जीवाणु कोशिकाओं में एंडोजीनसली, एंडोजीनसली यानी आंतरिक रूप से, आंतरिक रूप से कुछ विशिष्ट प्रतिरोधी, ये बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर होती है, तो कुछ विशिष्ट प्रतिरोधी संरचनाओं का निर्माण होता है, प्रतिरोधी संरचनाओं का, संरचनाओं का निर्माण होता है, होता है, जिन्हें, जिन्हें, जिन्हें एंडोस्पोर कहते हैं, जिन्हें अंतः बीजाणु, जिन्हें अंतः बीजाणु कहते हैं, अंतः बीजाणु कहते हैं। ठीक है, अनुकूल अवस्था की प्राप्ति पर, अनुकूल अवस्था की प्राप्ति पर, प्राप्ति पर ये अंकुरित होकर, ये अंकुरित होकर, अंकुरित होकर नई जीवाणु कोशिका बनाते हैं, होकर नई जीवाणु कोशिका बनाते हैं। ठीक है, नई लिख लो यहाँ पर, देन यहाँ पर आगे कंटिन्यू करके लिख रही हूँ, यहाँ के बाद में यहाँ लिख रही हूँ नई जीवाणु कोशिका, जीवाणु कोशिका बैक्टीरियल सेल का निर्माण करते हैं, का निर्माण करते हैं। ये किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं एंडोस्पोर की। एंडोस्पोर अत्यधिक यानी अंतः बीजाणु अत्यधिक, अत्यधिक प्रतिरोधी यानी रेजिस्टेंट, अत्यधिक प्रतिरोधी, प्रतिरोधी अर्थात रेजिस्टेंट प्रतिरोधी होते हैं, प्रतिरोधी होते हैं। ठीक है, तो basically if I am talking about the endospore, endospore, ठीक है, तो एंडोस्पोर में, अ, जो एडवर्स कंडीशन होती है, in adverse condition, in adverse condition bacterial cell produce, bacterial cell produce some specific, some specific resistant structures, some specific resistant structure, some specific resistant structures endogenously, endogenously, which is known as endospore, which is known as endospore, which is known as endospore, endospore, ठीक है। After the achievement of favorable condition, after the achievement of favorable condition, after the achievement of favorable condition, favorable condition, favorable condition, these spores, which spores? Endospores. So these endospores uh, show germination, these endospores show germination, these endospores show germination, show germination and give rise to, these endospores show germination, germination and give rise to, and give rise to new bacterial cell, new bacterial cell, new bacterial cell. और एंडोस्पोर के नेचर की अगर मैं बात करूं तो these endospores are highly resistant, these endospores are, these endospores are, these endospores are highly resistant, highly resistant, highly resistant, ठीक है, हाईली रेजिस्टेंट, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, स्क्रीनशॉट जो है आप लोग ले लीजिए।
ठीक है, तो बच्चों आज जो हमने डिस्कस किया वो बैक्टीरिया के अंदर अलैंगिक जनन को हमने डिस्कस किया है, asexual reproduction processes found in the bacterial cell. अगर मैं जीवाणु कोशिका की बात कर रही हूँ तो जीवाणु कोशिका में जो अलैंगिक जनन होता है वो तीन प्रकार के बीजाणु बनते हैं। तीन प्रकार के बीजाणु में से दो प्रकार के बीजाणु तो एक्सोजीनसली बन रहे थे, अर्थात बाहर निर्माण हो रहा था, कोशिका के अंदर निर्माण ना होकर कोशिका के बाहर निर्माण हो रहा था, तो उसे हमने बोला था एक्सोजीनसली निर्माण, ठीक है, एक्सोजीनसली फॉर्मेशन हो रहा था। वो थे हमारे कॉनिडिया, ठीक है, गोल आकृति बन रही थी, गोल बीजाणु बन रहे थे, तो वो थे हमारे कॉनिडिया। और अगर शाखा जो है वो सेप्टा के फॉर्मेशन होने से, अर्थात पट का निर्माण होने से छोटे-छोटे भागों में क्या हो रही थी, बट रही थी, तो उसे हमने कहा था ऑइडिया, ठीक है, उस बीजाणु को हमने क्या नाम दिया था, ऑइडिया जो है वो नाम दिया था। तो ये दोनों प्रकार के बीजाणु जो बन रहे थे वो बाहर रूप से बन रहे थे, एक्सोजीनसली बन रहे थे। लेकिन कई बार बैक्टीरियल सेल के अंदर कुछ बीजाणु, कुछ विशिष्ट संरचनाओं का निर्माण भी होता है, और ये विशिष्ट संरचनाएं कैसी होती हैं, बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट होती हैं, बहुत ज़्यादा प्रतिरोधी होती हैं। साथ में इनका जो निर्माण होता है वो सेल के अंदर की तरफ होता है, एंडोजीनसली होता है, और ये संरचनाएं आपकी क्या कहलाती हैं, एंडोस्पोर कहलाती हैं। कुछ समय के बाद में परिपक्वन होगा तो परिपक्वन होने पर ये मुख्य कोशिका से क्या हो जाती हैं, सेपरेट हो जाती हैं। बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंट होती हैं तो बहुत टाइम तक एज it is environment के अंदर ये क्या कर सकती हैं, सर्वाइव कर सकती हैं। जब इन्हें कितने भी समय के बाद में इन्हें क्या मिलती हैं, फेवरेबल कंडीशन मिलती है, तो ये एंडोस्पोर्स जो होते हैं ये अंकुरण जो है वो प्रदर्शित करते हैं, अर्थात जर्मिनेशन जो है वो प्रदर्शित करते हैं। और जर्मिनेशन शो करके, जर्मिनेशन शो करके ये क्या करते हैं, न्यू वन बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन कर देते हैं, और इस प्रकार से ये अलैंगिक जनन को क्या करते हैं, संपन्न करते हैं। तो आज हमने बैक्टीरियल सेल के अंदर अलैंगिक जनन या असेक्सुअल रिप्रोडक्शन को जो है कंप्लीट किया है। अब हमारा लास्ट टॉपिक जो रहा है वो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, वो हम नेक्स्ट क्लास के अंदर क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। अगर आपको कंटेंट जो है वो पसंद आता है तो आप, अ, Unique Science Academy Jaipur YouTube channel को क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ में भी। साथ में आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, सेम नाम से है Unique Science Academy jaipur। वहाँ पर आपको बायोलॉजी में बॉटनी एंड Zoology एंड साथ में केमिस्ट्री जो है उससे रिलेटेड आपकी डेमो क्लासेस जो है वो मिल जाएंगी। तो इन क्लासेस को आप देखिए, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो आप अपने कोर्स को भी, फर्दर कोर्स को भी क्या कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।